आठ घायल हो गए जिन में से दो की हालत गंभीर बनी हुई है घटना सलेय अथाना चोदरी के बिगहा की है जुआनकारी के मुताबिक मामले एक पक्ष की जमीन पर गाओं की ही कुछ लोगो द्वारा जबरन नाली और शोच की टंकी का निर्मान से जुड़ा हुआ बताया ज जा रहा है पीड़ित पक्ष के मुताबिक निर्मान का विरोध करने पर उन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ा उनके साथ मार पीट की गई फिलाल पुलिस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए जाच में शुट गई है रहा है नली जमीन के यहां से नली नकाले जा मोईन गौलिस था रहा है उसके मुखे जी बोलिन सर्फभाइज की नली निकाले दोड़ा निकाला है पैंप के अंदर पानी जाईए है कर दोड़ा पन्हा जरती तो तोड़ा इसमें तक लिए निकाले थे हैं मगर बोलते हैं कि नहीं हम ले निकालने नहीं देने हैं हम लोग नहीं थे और अवरत लोग ते उसके दो दो दफाइन लोग जे एक जमिला और बीचे कर लिए जब कि मुख्या जी भी देकिन सर्फ़ा और सिसल आजे पता मुख्या जाज़ा पाइन।